एक प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान दिल्ली बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुपता ने अर्विन केजरिवाल पर निशाना साधा आदेश गुपता ने कहा कि खुद को इमानदार बताने वाले केजरिवाल अपने ब्रष्ट मंत्री सतेंदर जैन पर आखिर मोंधारन करके क्यों बैठे हैं कहा कि खुद को इमानदार कहने वाले केज्रिवान ने सतेंद्र जैन पर कई बार भरष्टाचार के आरोप लगाने के बाद भी उनको नहीं हटाया बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुपता ने कहा कि जाँच में पाया जाता है कि सतेंद्र जैन खुद कह रहे थे कि हवाला का 16.49 करोड रुपा उनकी कमपनी में पहुँच जाए कुपता ने कहा कि हवाला का जो पैसा सेल कमपनियों में मांगते थे उसे जमीन की खरीदारी में लगाते थे कहा कि केजरिवाल को पहले ही पता था कि सतेंद्र जैन ब्रष्टाचार में लिपते हैं पर उन्होंने कोई कारेवाही नहीं की लेकिन जब इडी ने सतेंद्र ज हाई देते हैं हर जगह जाते हैं कि हम तो कट्टर इमानदार हैं हम तो कट्टर देश भक्त हैं और ये उनके चहेते जो खास हैं जिनको वो तमाम घोटाले सामने आये लेकिन उन्होंने नहीं अटाया और जाच के दस्तावेजों में साफ किलियर हो रहा है कि 16.49 करोड रुप को से लेंदेन हुआ है और वो हवाला कारोबारी भी ये स्युकार कर चुके हैं उनके नाम जीवेंदर मिश्रा अविशेक चोखानी और राजेंदर मंसल उन्होंने भी मान लिया है और इस बात का खुलासा इंकम टेक्स विवाग की जाच में भी आया है कि ये पैसे का लें अनेन सतेंदर जैन की जो फरजी कमपनिया है उनके द्वारा हुआ है आदेश गुपता ने कहा कि हमेशा से चीख चीख कर इमानदारी की दुहाई देने वाले अर्विंद केजरिवाल और उनकी सरकार का काला चिठा सब के सामने आ गया है उनके मंत्री सतेंदर जैन पर झाल